पीके के डेडी टेक्टिक में आपका स्वागत है मैं हूँ परसांथ आज मैं बिहार के मुकामा में हूँ और ये हमारे पीछे जो देख रहा है ये टीडियम डेडी पार में यहां लगबग सौ पसू है इनका जो एक सेक्षन है जहां पे कुछ रिपीटर का प्रॉब्लेम है कुछ गयों में था तो उसको हमने दूर किया और कुछ गयों में सीप करने में जो प्रॉब्लेम आ रही है उसका हम किस तरह बैलेंस करेंगे क्या फिडिंग होगा उसकी मैं जहनकारी दूँगा इस वीडियो में यहां का डाटा लेंगे और बताएंगे मैं अभी प्री जो को से प्राटा यहां मैंनेज्मेंन पर बात करते हैं यहां जो आप देख रहे हैं मिलकींग होगा की मिलकींग मसीन केद्व दौरा यहां दूद दुधाई का काम होता है और दुधाई होने के बार तेक गय का दूद का वेट करके आप वहां जो बोर्ट देख रहे हैं इस बोर्ट पे इंट्री होता है गय का नंबर होता है क्या दूद शुबा और साम का हुआ बोर्ट पे इंट्री करने के बाद फिर इसे रेजिस्टर पे इंट्री किया और यहां रेजिस्टर में इं आप कभी भी चाहें तो इस फार्म का सारा डाटा ले सकते हैं यहां के सिटाप इस तरह से ट्रेंट इनका जो काम बना हुआ है उसे वह करते हैं डाटा इंट्रिस से आपको यह पता चलता है कि आपका Farm किस position पे है और loss में जा रहा है या profit में जा रहा है अगर loss में जाने की इस्थिती में है तो उसे आप profit में कैसे लेंगे आप खुद बखुद उस पे काम करने लगें इसलिए परतेक दीन मिल्क का record होना किसी भी Farm के लिए बहुत ही जलूरी है और यहां पर यह प्रूपर किया जाता है इसके लिए एक स्पेसल एक स्टाप रखा गया है प्रॉब्लम होता है रिपीट बेडिंग का या एनेस्टर जो हीट में नहीं आती है तो उसको इस सेक्शन में रख दिया जाता है लगभग 10 कंफर्म है और गयओंका और इसमें से कुछ गय को सीमेण परा हुआ है इसमें चार गय को ता सदिखाए तो कुन-कुन सा गय है यह गय हो गई और कुन सी गय है दोस्तों ले गय को दिखाया जो एवीवेट की है और लगभग इसका सारे 600 वजन होना चाहिए तो हम यहां पर किस चीज का इस्तमाल करेंगे क्योंकि हमने एक वीडियो में बताया था 60% जो repeat का case आता है वो malnutrition के deficiency के कारण आता है तो malnutrition को हम कोई भी minerals से पुर्ती करते हैं क्योंकि जमीन का उब्रक्षमता कम है और उसमें जो minerals का पुर्ती होना चाहिए वो मवेशियों को नहीं हो पाता है दिन परती दिन घटते जा रहा है हमारा एक ब्रांड नेम आपने सुना होगा रेप्रो मीन रेप्रो मीन का इस मवेशि पे हम जो लगबग सारे 600 kg वजन होगा इसका इस्तमाल करेंगे और इसको चलाएंगे हीट में तो सर रेगलर यह आ जाती है बारवर तो आती ही रती है जीट में क्या एक इसमें दीन आ जाती है टाइम से यहने कि टाइम पे नहीं आती है अगे पीछे अभी इसको 50 ग्राम इसको हमने बदाया है इसलिए कि इसका बड़ी वेट जो सारे 600 kg से कम नहीं है यह भी ट्राम के पीज इसलिए इसका जो डोज होगा 50 क्राम इसको आप चलाएं यह बेस्ट रहेगा और हमको इसका साइकल के बारे में भी तुदा प्रीगों करेंगे कि क्या इसका इसका तने दीन पे आ रही है तो दोस्तों और जो गॉइट में हैं हम उधर जा रहे हैं और यह लगभग पांग साथ बार रिपेट हो चुकी अच्छा जो डोज देना है इसको 30 ग्राम देना है इसका बड़ी वेट जो है लगभग 400 kg के आसपास होना चाहिए तो इसको 30 ग्राम पटे देना है तो दोस्तों अभी जो मैं रेप्रोमीन का जोज बता रहा हूं गायों को कितना खिला है तो आप इससे एक माप सकते हैं कि मवेशियों के वेट के इसाब से किसी भी चीज का डोज होता है और कौन सी गया है यह वाली इसका क्या है यह भी सब रिपीट में है बच्चा पहले दे चुकी है लेकिन इस जागे कभी बहुत काफे लेट में यह हित्म लगबग इस समया पे ही आती है लेकिन रिपीट करें इसको भी 30 ग्राम यह दोनों गय को जो है 30-30 ग्राम देंगे इसका भी लगबग सारे 400 खेजी के आसपास वजन होना चाहिए इसको और इसको 30-30 ग्राम देना है वो जो गय थी उसको 50 ग्राम देना है दोस्तों रेप्र किसान जो इसका इस्तमाल जरूर करते हैं क्योंकि रिप्रोडक्शन पर बहुत ही अच्छा इसका पर्पॉर्मेंस जाता है और फास करके इसमें विन्रल्स हैं प्रेस मिन्रल्स बिटैमिन्स और ओमेगा-3 फैटी एसीड जो कि आप ज़्यादा जानकारी कुछ लेना चाहे तो गूगल पर भी जा करको और unseen सर्च कर सकते हैं वैसे मैं बहुत सारे वीडियो में मैंने बताया है ओमेगा-3 आयरी टी आशीड के बारे में क्या रोल होता है अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इससे लाइक कर देंश सब्सक्राइब करतें थैंक्यू मैं इसी तरह आपको इस फार्म का अपडेट करता रहोंगा, कुछ और भी फार्म हमारे साथ जुरेंगे, बिहार के और जारखंड के, जो टाइम टू टाइम मैं वहां का अपडेट करता रहोंगा, जिससे फार्मरों के बीच कुछ पैसन के साथ वो तेरी फार्मिंग का बिजने के लान वाद